तो, तो फाइनली दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने वाली इस साल की सबसे much awaited film KGF chapter 2, जिसका कि सभी को काफी बेसब्री से इंतजार है। आज दोस्तों इस फिल्म के लीडिंग सुपरस्टार यानी कि रॉकिंग स्टार Yash के बर्थडे पर इस फिल्म से उनका एक डेंजरस और आउटस्टैंडिंग पोस्टर रिवील कर दिया गया है, जिसमें दोस्तों उनके अवतार को देखने के बाद इतना कहना होगा कि ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस के सारे रिकॉर्ड्स को तोड़ देगी। दोस्तों बताते चले आपको कि Prasanth neel के डायरेक्शन में बनने वाली इस एक्शन थ्रिलर फिल्म का इंतजार सिर्फ इंडिया ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया कर रही है। जब से दोस्तों इस फिल्म का टीजर रिलीज किया गया है, इस फिल्म के टीजर को रिलीज हुआ आज पूरा एक साल हो चुका है, जिसे कि लगभग 230 मिलियन से भी ज्यादा व्यूज हासिल हो चुके हैं। साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के रिलीज को लेकर भी अब सिर्फ तीन महीने ही बचे हुए हैं। बताते चले दोस्तों आपको कि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस फिल्म के first day box office prediction के बारे में, जानने वाले हैं दोस्तों इस फिल्म के बजट के बारे में और बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने एडवांस में कितने करोड़ की कमाई कर ली है, और बात करने वाले हैं दोस्तों इस फिल्म के लाइफ टाइम कलेक्शन की कि ये film world wide box office पर कितने करोड़ की कमाई कर सकती है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी रॉकिंग स्टार Yash और सुपरस्टार Sanjay Dutt के डाहट फैंस और kgf chapter 2 का इंतजार काफी बेसब्री से कर रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 2018 की one of the biggest blockbuster film थी केजीएफ चैप्टर 1, जिसे कि ऑडियंस की तरफ से काफी पसंद किया गया था। रॉकिंग स्टार Yash के स्वैग, उनके एक्शन और इस फिल्म की कहानी को ऑडियंस ने काफी पसंद किया था और यही वजह है दोस्तों कि अब kgf chapter 2 का इंतजार ऑडियंस को काफी बेसब्री से है। दोस्तों इस फिल्म के लीड में आपको रॉकिंग स्टार Yash एक बार फिर से Rocky Bhai के कैरेक्टर में नजर आने वाले हैं, लेकिन दोस्तों इस फिल्म के जो मेन विलन है वो है सुपरस्टार Sanjay Dutt, जो कि इस फिल्म के विलन अधीरा के कैरेक्टर में नजर आने वाले हैं। दोस्तों उनके लुक्स और उनके एक्शन को देखने के लिए ऑडियंस के बीच में काफी खतरनाक बज़ बना हुआ है और यही वजह है दोस्तों कि इस फिल्म से सभी को काफी ज्यादा उम्मीदें हैं। दोस्तों बताते चले आपको कि केजीएफ चैप्टर 1 ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले दिन तो 20 करोड़ रुपए की कमाई की थी, लेकिन अगर बात करें हम लोग यहाँ पर kgf chapter 2 की, तो दोस्तों kgf chapter 2 all over India से अपने पहले ही दिन लगभग 150 से 180 करोड़ रुपए की ओपनिंग लेने वाली है। इस फिल्म को दोस्तों हिंदी में ही अपने पहले दिन 50 करोड़ से ज्यादा की ओपनिंग मिलने वाली है। कन्नाड़ा बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म को अपने पहले दिन लगभग 30 से 35 करोड़ रुपए की ओपनिंग मिलने वाली है। वहीं दोस्तों तेलुगु, तमिल और मलयालम बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का कलेक्शन अपने पहले ही दिन का लगभग 80 से 90 करोड़ रुपए का रहने वाला है। यही वजह है दोस्तों कि KGF chapter 2 world wide box office पर अपने पहले ही दिन 150 करोड़ से बड़ी ओपनिंग लेगी। बात की जाए दोस्तों इस फिल्म के लाइफ टाइम की, तो दोस्तों अगर इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से अच्छे रिव्यूज मिल जाते हैं तब तो इस फिल्म का जो बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन है वो 1500 से 1800 करोड़ रुपए का हो सकता है। अगर इस फिल्म को नेगेटिव रिव्यूज भी मिलते हैं तो भी ये फिल्म 1000 करोड़ रुपए की कमाई दुनिया भर से कर लेगी। बताते चले दोस्तों आपको कि केजीएफ चैप्टर 2 ने अपनी रिलीज से पहले ही लगभग 800 करोड़ से ज्यादा की कमाई दुनिया भर से कर ली है, जबकि दोस्तों इस फिल्म को दुनिया भर में 8 से 9 हजार स्क्रीन पर रिलीज करने की प्लानिंग चल रही है। उम्मीदें हैं दोस्तों कि इस फिल्म का अपने पहले दिन का कलेक्शन 150 करोड़ से भी ज्यादा का रहेगा और यह film world wide box office पर 2022 में रिलीज होने वाली सबसे बड़ी ओपनर फिल्मों में शामिल हो जाएगी। आपको क्या लगता है दोस्तों KGF chapter 2 Indian box office पर क्या कमाल कर पाएगी और क्या इस फिल्म का कलेक्शन बाहुबली 2 से ज्यादा रहेगा या नहीं? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और बॉक्स ऑफिस बॉलीवुड और साउथ की जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।